मुनिश्री युगभूषण विजय जी, आप भी कुछ कम नहीं थे। आपने अपने बड़े भाई महाराज की विरासत को बहुत अच्छी तरह से संभाल लिया था। क्वालिटीज तो पहले से मौजूद थी ही। मोहजीत विजय जी जब काशी अभ्यास करने हेतु गए थे, तब न्याय दर्शन विषय में यूनिवर्सिटी का 11 साल का कोर्स 3 साल में ही पूरा कर लिया था और ऐसे एक नहीं, 3-3 सब्जेक्ट्स एक साथ पढ़े थे। पर मोहजीत विजय जी खुद कहते थे कि मैं जो 3 साल में पढ़ा हूं वो युगभूषण विजय जी ने 1 साल में ही पढ़ लिया है। बचपन से परिवार के संस्कार और आध्यात्मिक वातावरण मिलने के बाद जब वे 14 साल के हुए, तब देवचंद्र जी महाराज के अध्यात्म रस से भरे स्तवनों को पढ़कर बहुत प्रभावित हुए थे और इन स्तवनों के अर्थों का स्वयं चिंतन करते करते उन्हें इस संसार के स्वरूप का पर्दाफाश हुआ और मुक्ति की तीव्र कामना उनके दिल में पनपी। गुरुदेव और बड़े भाई के गाइडेंस और देव गुरु धर्म की कृपा और आशीर्वाद से उन्होंने अनंतपुर जाकर काशी के विद्वान पंडित जी के पास न्याय दर्शन का गहरा अभ्यास किया और संस्कृत व्याकरण की भी इन डेप्थ स्टडी की। उसके बाद कुछ ही सालों के गुरुकुल वास में वो जैन दर्शन में भी माहिर बन गए। गुरुदेव ने देश काल के ज्ञान में भी माहिर बनाने के लिए उन्हें इंग्लिश न्यूज़पेपर्स पढ़ने की आज्ञा दी और उन्होंने Times of India, Illustrated Weekly, Economic Times आदि पढ़ना शुरू किया। वैसे शास्त्रों के अभ्यास में ही उन्हें समय कम मिलता था, फिर भी गुरुदेव के आग्रह को उन्होंने मान्य रखा, जिसके फल आज हम सब देख रहे हैं कि आज के करंट अफेयर्स को भी वो ट्रांसपेरेंटली परख सकते हैं। युगभूषण विजय जी की फास्ट ग्रेस्पिंग, फोटोग्राफिक मेमोरी और शास्त्रों से परिपक्व बनी प्रज्ञा का सुंदर संयोग हुआ और हर क्षेत्र में मर्मग्राही बोध करने की विजन उन्हें प्राप्त हुई। गुरुदेव ने उनकी क्षमता के अनुसार उन्हें भी शासन के बड़े कार्यों में और ज्ञान दान स्वरूप गच्छ की ऊंची भक्ति में जोड़ दिया। उनकी मेहनत, तेजस्वी प्रतिभा और उनके मोहक व्यक्तित्व के कारण उन्होंने अपने वडील महात्माओं के दिल तो जीत ही लिए थे और गुरुदेव का भी पूरा वात्सल्य उन पर बरस रहा था। गुरुदेव हमेशा दोनों भाइयों से कहते थे कि सूरी पुरंदर हरिभद्र सूरी जी, उपाध्याय यशो विजय जी, सिद्धर्षि गणी आदि महापुरुषों ने योग और अध्यात्म के ग्रंथों की रचनाएं की हैं। वे बड़े कठिन हैं। यदि उसे सरल करके सभी साधु साध्वी आदि को पढ़ाया जाए तो उनका अध्यात्म के दिशा में बहुत शीघ्रता से विकास हो पाएगा। इसलिए आप दोनों भाई इस कार्य की जिम्मेदारी उठा लो तो कैसा रहेगा?
गुरुदेव के आशीर्वाद से उन्होंने इन सारे योग ग्रंथों के तत्व को वाचना, अध्यापन या प्रवचन के माध्यम से लोगों के समक्ष सरल और सुंदर शैली में विश्लेषण करना शुरू किया। वाणी में बहुत प्रभावकता थी। राजनगर यानी अहमदाबाद जैसी ज्ञान की नगरी में उन्होंने प्रवचनों का प्रवाह बहाया। एक बार तो लगातार 100 प्रवचन श्रेणियां हुईं, जिसमें लोग वाणी का रसपान करते करते वैराग्य और अध्यात्म की दुनिया में खो जाते थे। उनकी प्रसिद्धि भी बढ़ती गई। अहमदाबाद में दोनों Pandit महाराजों के प्रवचन का जैसे नशा सा लग गया था। लोग उनसे बुक पब्लिश करने की डिमांड करने लगे, परंतु निस्पृही महात्माओं ने इसका स्पष्ट इनकार कर दिया। पर
श्रुत की ऊंची भक्ति स्वरूप
गुरुदेव की इच्छानुसार श्रुत रक्षा के एक महान कार्य की आकृति उनके दूरदर्शी मन में उजागर हुई, जिसके फलस्वरूप गीतार्थ गंगा संस्था की 1992 में स्थापना हुई। साधु जीवन की मर्यादा में रहकर उन्होंने मार्गदर्शन देने की सहमति दी और श्रुत रक्षा का एक महान कार्य शुरू हुआ, जिसे देखकर आज स्कॉलर्स भी इंप्रेस हो जाते हैं। ऐसा ये world's best and unique encyclopedic work है। जिन शासन के 10,008 सब्जेक्ट्स के संदर्भों को अलग अलग ग्रंथों में से एक जगह लाकर उनका अर्थ गांभीर्यपूर्ण मर्मोल्लेख करना, यही इस कार्य का पवित्र उद्देश्य है।
शास्त्रीय और मुख्य
वास्तव में ये कोई सरल कार्य नहीं है। सालों साल तक और सैकड़ों पीढ़ियों तक इस कार्य के फलस्वरूप गीतार्थों की गंगा बहेगी। यानी किसी लायक और समर्थ व्यक्ति को गीतार्थ बनना हो, शास्त्र ज्ञान पाकर परिपक्व होकर स्व पर कल्याण करना हो, तो इस श्रुत के सहारे बड़ी सरलता से कर पाएगा।
इस तरह उन्होंने गुरुदेव की इच्छा भी बढ़िया तरीके से पूरी की।
इस पवित्र श्रुत रक्षा के कार्य में दोनों भाइयों ने समय, शक्ति और अपने ज्ञान का योगदान पूरी निष्ठा से दिया, जिसमें प्रेरक बल एकमात्र जिनाज्ञा ही थी और कोई स्वार्थ की कामना नहीं थी। इसी दौरान उनकी PRL institute के अच्छे साइंटिस्ट के साथ भी मीटिंग्स हुई, जिसमें मॉडर्न और ancient astronomy, theories of science, physics, biology, chemistry जैसे कठिन सब्जेक्ट्स पर काफ़ी चर्चाएं होती। कभी कभी साइंटिस्ट्स भी इनके प्रश्नों के उत्तर नहीं दे पाते थे। इस संदर्भ में पूज्य युगभूषण विजय जी के क्वेश्चंस भी कैसे होते थे, ये सुनने जैसा है। मॉडर्न फिजिक्स के रिसर्च साइंटिस्ट मिस्टर भावसार को उन्होंने पूछा कि आपके व्यू से हीट किस फॉर्म में है, ये सब्सटेंस है या प्रॉपर्टी है? क्योंकि सब्सटेंस मानेंगे तो उसके पार्टिकल्स भी मानने चाहिए और प्रॉपर्टी मानेंगे तो भी किस द्रव्य या सब्सटेंस की प्रॉपर्टी है ये तो बताना ही पड़ेगा। यदि इसे सब्सटेंस या प्रॉपर्टी ना माने और एनर्जी मानेंगे तो एनर्जी के लिए भी यही प्रश्न उठते हैं। इसका कोई उत्तर उनके पास नहीं था।
टाइड के बारे में भी युगभूषण विजय जी ने प्रश्न उठाया कि यदि मून की ग्रेविटी के कारण टाइड आती है तो तालाब, कुएं, सरोवर, नदियां, अरे पानी की टंकी और इवन ग्लास में भी प्रोपोर्शनेटली टाइड आनी चाहिए। आपके पास है कोई जवाब?
उनकी जीवन शैली एक निस्पृही महात्मा को शोभा दे ऐसी थी। अल्प परिग्रह, जैना, उपयोग, समिति, गुप्ती उनके व्यवहार में छलकती थी और उनके जीवन की हर एक क्षण शासन की सेवा में सफल हो रही थी। मानो ये अणगार जिन शासन के श्रृंगार थे। मोहजित विजय जी जब मौजूद थे तभी उन्होंने पूज्य युगभूषण विजय जी की समर्थता और भावी लाभ को सामने रखते हुए युगभूषण विजय जी को आचार्य पदवी के लिए बहुत बार आग्रह किया, परंतु युगभूषण विजय जी ने बड़ी निस्पृहता से साफ इनकार कर दिया। लेकिन दोनों भाइयों की गीतार्थता पर विश्वास होने के कारण आगम ग्रंथों का अध्ययन अवगाहन अच्छी तरह करने हेतु तीन तीन वरिष्ठ एवं पवित्र आचार्यों ने उन्हें सहर्ष आशीर्वाद के साथ अनुमति दी थी। मोहजित विजय जी भी दीर्घदृष्टा थे, इसलिए अंतिम समय में विश्वासु और पीढ़ श्रावकों को आज्ञा देकर गए थे कि मेरी मौजूदगी में तो ये कभी नहीं मानेगा, लेकिन मेरे बाद इनकी पदवी करा देना, जिसकी आगे जाकर जरूरत पड़ेगी। और वास्तव में ऐसा ही हुआ। शिखरजी तीर्थ रक्षा की फाइट में रिप्रेजेंटेशन के प्रश्न उठे, तब फिर से परम पूज्य युगभूषण विजय जी को आग्रह किया गया और उन्हें सहमति देनी पड़ी। पवित्र और सरल स्वभावी आचार्य भगवंत पुण्यानंद सुरीश्वर जी द्वारा उन्हें आचार्य पदवी बड़ी शान से दी गई थी। पदवी होने के बाद प्रभावक आचार्य भगवंत श्रीमद विजय युगभूषण सुरीश्वर जी महाराजा शासन के भावी हित और विश्व कल्याण की भावना से शासन के कार्यों में दुगने उत्साह से आगे बढ़ने लगे। उनके हर कार्य में एक यूनिकनेस है, एक पवित्रता की छांट है। जिन शासन की निष्ठा और जिन वचनों की वफादारी उसमें झलकती है। शुभ भावनाओं के साथ फारसाइटेडनेस भी है। एक Spiritual Sovereign को शोभा दे ऐसे गुण और एक्सपर्ट विजन के कारण आपका हर कार्य शासन की बड़ी प्रभावना का कारण होता है। नास्तिकता से भरे युग में लाखों के दिलों में धर्म, वैराग्य, अध्यात्म की Jyot जलाना ये तो कोई प्रभावक महापुरुष ही कर सकता है। आपके हर कार्य में संघ, शासन, तीर्थ के बड़े हित समाये होते हैं और उसका अनोखा तरीका आपसे सीखने मिलता है। Spiritual enlightenment on mass level along with securing the future of Sangh Shasan is the only pious goal of every work.
इन्हीं कार्यों से आपका yugbhushan नाम आपने सही अर्थ में सफल किया है। आइए इन कार्यों की कुछ ग्लिम्प्स देखते हैं। केसरिया जी, शिखर जी आदि तीर्थों पर आए हुए आक्रमणों के बारे में जैनों में जागृति लाने हेतु पूज्य श्री ने अहमदाबाद, वडोदरा, भावनगर, मुंबई, बेंगलोर जैसे अनेक शहरों में हृदयस्पर्शी प्रवचन किए, जिससे रक्षा धर्म अभियान के लिए जैनों में काफी जागृति आई।
प्रभु वीर के शासन में empowerment and delegations of rights कैसे किए जाते हैं, इसका एक अनोखा कॉन्सेप्ट मुंबई अगस्त क्रांति मैदान में ग्रैंड एग्जीबिशन द्वारा प्रदर्शित किया गया। इस रक्षा धर्म अभियान में भी लाखों लोगों ने भाग लिया था। इस अभियान के बाद पूज्य श्री धर्म तीर्थ संरक्षक के नाम से प्रसिद्ध हुए।
तीर्थ रक्षा एवं धर्म रक्षा हेतु ट्रस्ट एक्ट, कॉन्स्टिट्यूशन आदि विषयों पर नामांकित politicians, ministers, senior advocates, counsels, lawyers, retired जजेस के साथ प्राइवेट मीटिंग्स और सार्वजनिक संबोधन भी किए, जिससे बहुत सारे पॉजिटिव रिजल्ट्स तीर्थ और धर्म के हित में आए।
तीर्थ रक्षा हेतु पूज्य श्री ने डॉक्टर्स, वकील, सीए, जजेस आदि को भी अनेक बार संबोधित किया, जिससे बहुत से एजुकेटेड लोग भी इस अभियान में ज्वाइन हुए।
Gyan Jyot, the world's first knowledge exhibition, जिसमें ज्ञान के प्रारंभ से पूर्णता तक की विकास यात्रा शास्त्रीय आधारों के साथ आधुनिक टेक्नोलॉजी के माध्यम से दिखाई गई थी, जिसमें ज्ञान प्राप्ति के 18 स्टेप्स और हर एक स्टेप्स 4 अलग अलग पर्सपेक्टिव से दिखाने का एक सफल प्रयास किया गया, जिसका कॉन्सेप्ट एवं गाइडेंस आचार्य भगवंत युगभूषण सुरीश्वर जी का ही था। तत्कालीन सीएम श्री Narendra Modi जी भी जब इस एग्जीबिशन को देखने आए, तब एक Spiritual Sovereign के पद से आचार्य भगवंत ने उन्हें राज्य के हित में सारे धर्मों को प्रोत्साहन देने की सुंदर सीख और सलाह दी थी।
एक चीज मिलेगी वंडरफुल और चलमन जीतवा जाइए जैसी फेमस मूवीज और एक मजे की लाइफ जैसी नाटिका के द्वारा नए तरीके से आज की जनरेशन को धर्म और अध्यात्म के आदर्शों की इंपॉर्टेंस बताने का अनूठा प्रयास किया गया है। इन सब के मूल कॉन्सेप्ट प्रदाता भी पूज्य श्री हैं।
पूज्य श्री के गाइडेंस से शत्रुंजय तीर्थ के प्रांगण में तीर्थ के विकास और रक्षा हेतु एग्जीबिशन रखा गया, जो गुजरात सरकार द्वारा निमंत्रित और आनंदजी कल्याणजी पेढ़ी द्वारा आयोजित था। इसे शत्रुंजय आदिनाथ महिमा महोत्सव नाम दिया गया था। तत्कालीन सीएम आनंदीबेन पटेल ने खुद पालिताना आकर इस एग्जीबिशन का ओपनिंग किया था और तीर्थ के लाभ हेतु योजनाएं घोषित की थी।
शिल्प स्थापत्य शास्त्र के ज्ञाता पूज्य आचार्य भगवंत का एक्सपर्ट गाइडेंस हमें जग प्रसिद्ध मणि लक्ष्मी तीर्थ के स्थापत्य में नजर आता है। गुजरात के सोमनाथ मंदिर के बाद सेकेंड हाईएस्ट यानी टॉलेस्ट शिखर वाला और शत्रुंजय तारंगा जैसे स्थापत्य वाला ये विश्व का अजोड़ जैन तीर्थ है। शिल्प शास्त्र और मंत्र शास्त्र के अनुसार पूज्य श्री ने सुंदर और शास्त्रीय लक्षण युक्त जिन प्रतिमा, गुरु प्रतिमा, अन्य देव देवियों की प्रतिमा, सूरी मंत्र आदि अनेक पटों में भी एक्सपर्ट मार्गदर्शन देकर जिन शासन को भाव वृद्धि के अनेक आलंबन भेंट दिए हैं।
साबरमती रिवर फ्रंट में ग्रैंड 14 स्वप्नों का उतरना और सुंदर वातावरण में प्रभु का अनोखा जन्म कल्याणक का समारोह हजारों लोगों की भाव वृद्धि का कारण हुआ था। गुजरात के सीएम विजय रूपाणी जी की उपस्थिति में ही इसका ओपनिंग हुआ था, जहां टेम्पोरल Power को एंजॉय करने वाले सीएम के साथ एक Spiritual Sovereign का अनोखा मिलन हुआ था। Spiritual Sovereign के नाते पूज्य श्री ने रूपाणी जी को तीर्थ रक्षा हेतु कुछ सुझाव दिए थे, जिससे रूपाणी जी इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने आनंद जी कल्याण जी पेढ़ी के सदस्यों को तीर्थ रक्षा हेतु पूज्य आचार्य भगवंत युगभूषण सुरीश्वर जी के साथ विचार विमर्श करके अपनी ऑफिस में बुलाया।
सेव शिखरजी अभियान में सरकार के सामने पब्लिक प्रेशर लाने के साथ साथ जैनों की एकता का भी प्रयास किया गया, जिसमें चारों संप्रदायों के मुख्य धर्मगुरु एक साथ एक मंच पर तीर्थ रक्षा के लिए संगठित हुए और सभा को संबोधित करने के बाद 15,000 से अधिक की जनसंख्या में सभी एक साथ विशाल अहिंसा रैली में शामिल हुए। सेव शिखरजी अभियान को देश विदेश से भी लाखों की संख्या में सपोर्ट मिला। इस अभियान का लक्ष्य यही था कि शिखरजी महातीर्थ की पवित्रता बनी रहे और इस तीर्थ को place of worship of Jains declare किया जाए।
इस संदर्भ में जैनों को सरकार की तरफ से राइटिंग में ऑफिस मेमोरेंडम भी प्राप्त हुआ है।
पूज्य श्री की प्रवचनों की सरलता, कन्विंसिंग और लॉजिकल शैली के कारण यंगस्टर्स पूज्य श्री से बहुत प्रभावित होते। सो यंगस्टर्स के लिए खोज 1 इन सर्च ऑफ हैप्पीनेस और खोज 2 रीडिफाइन your career, इन शिविरों का सफल आयोजन हुआ, जिसमें पूना, बेंगलुरु, मुंबई, अहमदाबाद आदि कई शहरों से बड़ी संख्या में यंगस्टर्स शामिल हुए। एक तरफ इन सब प्रभावशाली कार्यों में सफलता मिलती गई और दूसरी ओर उनके गच्छ में भी इंटेलिजेंट एंड एजुकेटेड लोग जुड़ते गए। पूज्य श्री के प्रवचनों से प्रभावित होकर वैराग्य और अध्यात्म की भावना से कई युवान और प्रतिभा संपन्न मुमुक्षुओं ने उन्हें जीवन समर्पण किया, जिनमें doctor, CA, CS, engineers, professors, fashion designers आदि अलग अलग फील्ड्स के एजुकेटेड लोग शामिल हैं। यहाँ तक कि IITians भी पूज्य श्री के शिष्यों में हैं। उनका सामूहिक दीक्षा महोत्सव भी विजय प्रस्थान के नाम से बड़ा प्रसिद्ध हुआ। ऐसे तीन तीन विजय प्रस्थान सामूहिक दीक्षा महोत्सव के बाद गच्छ की संख्या आज बगैर किसी विशेष प्रयत्न के 3 से बढ़कर 87 तक पहुंच गई है। ये गच्छ भी आज ऐसे गुणों के निधि समान Gachhadhiraj को पाकर अपने आप को भाग्यशाली मान रहा है। इसलिए गच्छवर्ती परिवार ने पूज्य श्री की समर्थता को देखते हुए और अपने ऋण स्वीकार की भावना प्रदर्शित करते हुए परम पूज्य गुरुदेव आचार्य भगवंत श्रीमद विजय युगभूषण सुरीश्वर जी महाराजा को पदवी ग्रहण के लिए ये विनती की थी। हम सब आपके निश्रित हैं, आपकी आज्ञा ही हमारे लिए सर्वोपरि है। आपके अनुशासन से ही हमारा आत्मकल्याण निश्चित है। आज तक आपने हम सब पर बहुत से आत्मिक उपकार किए हैं और जिस तरह एक माँ अपने बच्चे को उंगली पकड़कर चलना सिखाती है, ठीक उसी तरह आपने भी बड़े वात्सल्य से इस अध्यात्म के मार्ग में हमें चलना सिखाया है। इसलिए हम सब की ये हार्दिक विनती है कि आप Gachchadhipati की सर्वोच्च पदवी ग्रहण करें, जिससे हमारा योगक्षेम भी अच्छी तरह हो सके और हम अध्यात्म के मार्ग में आगे बढ़ सकें। साथ में इस पदवी के तहत आप शासन के और भी ऊंचे कार्य कर सकें। इसलिए अपनी प्रतिभा के नूर से इस Gachchadhipati पद की शोभा बढ़ाएं और आप हमारे सारथी बनकर, हमारे सुकानी बनकर हमारी इस डूबती नैया को भवसागर से पार लगाएं।
वर्तमान में जिन शासन में सर्वोच्च कक्षा की पदवी Gachchadhipati की गिनी जाती है, अर्थात कि उन्हें Sovereign पर्सनालिटी गिना जाता है और Spiritual Sovereign को टेम्पोरल Power के सत्ताधीश और हेड ऑफ the states भी आदर से उनके चरणों में सर झुकाते हैं। जैसे एक एम्परर किसी अन्य राजा के अधीन नहीं होता, पर दूसरे राजा उनके अधीन हो सकते हैं, इस तरह Spiritual Sovereign भी किसी के अधीन नहीं होते, परंतु अन्य आचार्य आदि उनके अधीन हो सकते हैं। और तो और राज्य सत्ता भी कभी धर्म सत्ता में हस्तक्षेप नहीं कर सकती, बल्कि उन्हें फैसिलिटेट करना उनका कर्तव्य है। आज भी वेटिकन के pope Tibetan Dalai Lama spiritual sovereign का स्टेटस एंजॉय करते ही हैं और इटली के द्वारा वेटिकन के लिए धर्म का अच्छी तरह से फैसिलिटेशन लेटरन पैक्ट्स के तहत दिया जा रहा है। इस पदवी के साथ बड़े ऊंचे और पवित्र कर्तव्य जुड़े हुए हैं। गच्छ या समुदाय के सभी पॉलिसी डिसीजंस लेना, उनके आज्ञावर्ती साधु साध्वी श्रावक श्राविकाओं का अनुशासन करना, साथ ही संघ शासन तीर्थ की रक्षा के लिए डिसीजंस लेना, उसे आगे बढ़ाना भी उनके कर्तव्य में आता है। इस पोस्ट की एक खासियत ये भी है कि दूसरी पदवियां वडीलों द्वारा दी जाती है, लेकिन ये पदवी परिवार की सहमति से होती है। नतीजन, एक साल पहले महासुद दशम संवत 2076 मंगलवार के दिन भव्यतापूर्वक बड़े ही शगुनों के साथ और राजाशाही ठाट से पूज्य श्री की जाजरमान Gachchadhipati पदवी संपन्न हुई, जिसकी प्रसिद्धि दूर दूर तक फैली। इस पदवी के जो भी साक्षी थे वे भी अपने आप को बड़ा भाग्यशाली समझ रहे थे और पूज्य श्री ने भी बड़े शुभ भाव और पवित्र भावना से सारी विधियों का स्वीकार किया था। ऐसा लग रहा था कि जैसे वे धर्म क्षेत्र के कोई Spiritual एम्परर यानी कि आध्यात्मिक शहंशाह ना हो।
ओ आध्यात्मिक सार्वभौम, ओ युगों के राजा, विश्व हितैषी कल्याणकारी गच्छाधिराज, आपसे आपका पूरा परिवार मिलकर विनती करता है कि इस संसार सागर से तैरने के लिए आप हमारे सार्थवाह बने। इस भव अटवी से पार उतरने के लिए आप हमारे राहबर बने। आंतरिक एवं बाह्य अनुशासन देकर आप हमारा उद्धार करें, हमारा कल्याण करें, हमारा योगक्षेम करें। तू मेरा सार्थवाह, तू ही जंगी जहाज।
तू मेरा सार्थवाह, तू ही जंगी जहाज।
ये मेरी जिंदगी सारी तुझे बस सौंपता हूँ।
मैं तेरे बोल पर तन मन जीवन सारा लुटाऊं। सफर का राहबर तू, तू ही मेरा किनारा।
ओ सफर का राहबर तू, तू ही मेरा किनारा।
तेरी उंगली पकड़ ली है तुझी से चल रहा हूँ।
सदा ये हाथ हो सिर पर, कृपा ये मांगता हूँ।
ये मेरी जिंदगी सारी तुझे बस सौंपता हूँ। पानी सरे पानी सरे युगों के राजा मुझे तुम सा बनना, मोह जीतने की कला मुझे तुम ही सिखाना।
ओ युगों के राजा मुझे तुम सा बनना, मोह जीतने की कला मुझे तुम ही सिखाना। तुम अनुशासन देना, मुझे गिरने से तू बचाना। तुम दिशा दृष्टि देना, सही राह पर तू चलाना।
मेरी आत्मा में ज्ञान जो जलाना।
ये मेरी जिंदगी सारी तुझे बस सौंपता हूँ।
मैं तेरे बोल पर तन मन जीवन सारा लुटाऊं। मेरी आंखों में छाए जब मोह अंधेरा, कषायों की अगन से जले आत्म मेरा।
हो मेरी आंखों में छाए, जब मोह अंधेरा, कषायों की अगन से जले आत्म मेरा।
आंखों में छाए अंधेरा। तू ज्ञान दृष्टि का सागर, तूने राह कर दी उजागर। तू शांत रस का सावन, मेरी आत्मा करो पावन।
तेरे गुणों का अंश मैं पा जाऊं।
ये मेरी जिंदगी सारी तुझे बस सौंपता हूँ।
मैं तेरे बोल पर तन मन जीवन सारा लुटाऊं।
कभी तू Jyot बन के, कभी तू मशाल बन के,
कभी तू राह बन के, कभी तू मंजिल बन के,
कभी तू सत्व बन के, कभी तू धैर्य बन के,
कभी तू ध्येय बन के, कभी तू ध्यान बन के।
किसी भी स्वरूप में आकर आप हमारा अनुशासन अवश्य करना।
तुम अनुशासन देना, मुझे गिरने से तू बचाना। तुम दिशा दृष्टि देना, सही राह पर तू चलाना।
तेरे शरण से सिद्धि भी पा जाऊं।
ये मेरी जिंदगी सारी तुझे बस सौंपता हूँ।
मैं तेरे बोल पर तन मन जीवन सारा लुटाऊं।
तू मेरा साथ वाह, तू ही जंगी जहाज,
सफर का राहबर तू, तू ही मेरा किनारा।
ये मेरी जिंदगी सारी तुझे बस सौंपता हूँ।
मैं तेरे बोल पर तन मन जीवन सारा लुटाऊं।
तेरी उंगली पकड़ ली है, तुझी से चल रहा हूँ।
सदा ये हाथ हो सिर पर, कृपा ये मांगता हूँ,
कृपा ये मांगता हूँ, कृपा ये मांगता हूँ।
पदवी प्रदान के बाद उनकी प्रतिभा मानो और भी खिलने लगी। उनके द्वारा शासन रक्षा और धर्म रक्षा के ऊंचे ऊंचे कार्यों को बहुत वेग मिला। आइए एक नजर इन पर भी डालते हैं, जिससे इस प्रभावक और गीतार्थ महापुरुष की हमें सही पहचान हो सके।